पाकिस्तान की सरकार के साथ सीसफायर की कवायट शुरू होने के बीच टीटीपी का एक नया वीडियो भी सामने आया जिसमें उसके आतंकी हतियार चलाने को ट्रेनिंग लेते हुए साथ दिखाई दिये और बताया जा रहा है कि ये वीडियो अफगानिस्तान के एक इलाके का है जहां तेहरी की तालिबान पाकिस्तान के आतंकी अमारिका के छोड़े गए आधुनिक और घातक हतियारों के साथ ट्रेनिंग करते दिखाई दिए जो वीडियो सामने आया उसमें सुरक्षा बल जैसे कपड़े पहने टीटीपी के आतंकी हतियार चलाने और दुश्मन को धेर करने का गुर सीखते दिखे इस वीडियो के सामने आने के बाद ये आशिंका जुताई जा रही है कि ये आतंकी संगठन पाकिस्तान पर किसी बड़े हमले की ताक में है मतलब ये कि आने वाले दिनों में पाकिस्तान पर कोई बड़ा हमला हो सकता है जबकि खबर ये आई थी कि वो पाकिस्तान के साथ दुबारा सीजफायर चाहता है लेकिन ये वीडियो सामने आने के बाद माना जा रहा है कि टीटीपी सीजफायर की आड में अपनी ताकत बढ़ाने में जुटा है और उस बीच श्रीलंका के खलाफ होने वाली वंडे सिरीज में जस्वीद बुमरा टीम का हिस्तान नहीं होंगे इसका मतलब ये कि बुमरा को मैदान में वापसी के लिए भी इंतजार करना होगा जिसकी वज़ा बुमरा की फिटनेस को माना जा रहा है चोड के बाद टीम इंडिया में तेज गेंदबास बुमरा की वापसी की उम्मीद थी पहले उन्हें टीम में शामिल भी किया गया लेकिन बाद में बाहर कर दिया गया गुहाटी में 10 जनवरी से भारत और श्रिलंका के बीच वन डे सीरीज का पहला माच होगा उदर ग्रीस से बढ़ते तनाव की बीच तुरकी की वायुसेना ने ट्रेनिंग का एक वीडियो जारी किया दोनु देशु के बीच समुद्री सीमा, नाच्रल गास और एजियन सागर के टापूं को लेकर विवाद है जिसकी वज़े से तुरकी और ग्रीस के बीच कई बार युद्ध जैसे हालात तक बन चुके हैं इस बीच तुरकी ने अपनी वायुसेना की ट्रेनिंग का एक वीडियो जारी किया जिसके जरीए तुरकी ने ग्रीस को ये चितावनी दे दी कि अगर उसने एजियन सागर के टापू पर अपना हक जताना बंद नहीं किया तो अंजाम बुरा होगा ट्रेनिंग का जो वीडियो सामने आया उसमें तुरकी के लडाकू विमान आसमान में अपनी ताकत को परकते दिखाए दिये यही नहीं इस ट्रेनिंग में अमारिका के E3A, AWACS यानी Airborne Warning and Control System विमान ने भी हिस्सा लिया और तुरकी के फाइटर जेट उसम विमान के साथ तालमेल बिठाते दिखाए दिये इससे पहले भी तुरकी ने अपने सैनिकू के ट्रेनिंग का विडियो जारी किया था रूस ने जंग में अब तक का सबसे बड़ा दावा किया है और दावे ये कि उसकी सेना ने दुनेस के केक रामतोरस के शहर में यूकरेन के 600 सैनिकू को मार गिराया इसे पुतिन का सबसे बड़ा बदला अब तक बताया जा रहा है क्योंकि ये साल के शुरुवात में ही यूकरेन ने नवासी रूसी सैनिकू को मार गिराया था जिसके बाद यूकरेन ने इस बात का डर जटाया था कि पुतिन बदला जरूर लेंगे और अब रूस जो दावा कर रहा है उसके मताबिक पुतिन ने यूकरेन को एक बड़ा घाव दिया है उन्होंने अपने नवासी सैनिकू का मौत का ऐसा इंतिकाम लिया कि पूरा का पूरा यूकरेन कांप जाए पुतिन की सेना ने डुनेस्क के क्रामतोरस्क के शहर में यूकरेन के एक ठेकाने को तबाह करने का दावा किया रूस के मताबिक उसके मिसाइल हमले में यूकरेन के 600 सैनिकू की मौत हो गई जबकि सैकडू की संक्या में जिलन्सकी के सैने खाल भी हो गए हाला कि रूस की तरफ से ये नहीं बताया गया कि उसने यूकरेन पर यह हमला कब किया और नहीं क्रामतोरस्क में यूकरेन के ठेकाने पर हमले का कोई वीडियो सामने आया लेकिन रूस ने दावा किया कि उसने यूकरेन के 600 सैनिकू को मार गिराया है और इसके लिए उसकी सेना के खुफिया विभाग ने यूकरेन के ठिकाने के बारे में सटीक जानकारी दी थी जिसकी मदद से रूस ने मिसाइल हमला किया और उस इमारत को उड़ा दिया जिसमें यूकरेन के सैनिक रह रहे थे रूस के मताबिक रमतोरस के शहर में यूक्रेन ने दो इमार्तु में अपने सैनिकू को रखा था इन इमार्तु में यूक्रेन ने बड़ी संख्या में हतियार भी रखे थे रूस ने दावा किया कि उन दोनों इमारतों में यूकरेन के तेरे सो सैनिकों मुझूद थे और रूस के मिसाइल हमले ने उनमें आधे सैनिकों को धेर कर दिया हलाकि यूकरेन ने रूस के इस दावे को सिरे से नकार दिया यूकरेन ने 600 सैनिको को मार गिराने के रूस के दावे को प्रापगंडा बताया ताकि यूकरेन के सैनिको का मनोबल कम किया जा सके यूकरेन के मताबक उसकी सेना ने नए साल पर डुनेज किके मकीवका शहर में रूस के 400 सैनिको को मारा था लेकिन रूस उसका बदला नहीं ले पाया तो वो यूकरेन के 600 सेनिकू के खात्मे का जूट फेला रहा है